यदा यदा हि धर्मस्य ग्लानिर्भवति भारत। अभ्युत्थानम् अधर्मस्य तदात्मानं सृजाम्यहम्। भगवान श्री कृष्ण ने गीता में संदेश दिया है और वो संदेश मानव मात्र के लिए जब संदेश दिया था उस समय के लिए भी, और आज जब हम उस संदेश को याद कर रहे हैं, मनन कर रहे हैं, पठन कर रहे हैं, वचन कर रहे हैं, प्रयोग करेंगे, करते रहेंगे, तब भी वह संदेश अक्षरशः यथार्थ है। मित्रों, आज प्रातःकाल 9 बजे फेसबुक लाइव पर आपका फिर से स्वागत है, अभिनंदन है। उसी श्लोक को अगर हम बात करें, उसको थोड़ा सा आगे बढ़ाने की कोशिश करें। भगवान श्री कृष्ण क्या कहते हैं? यदा यदा हि धर्मस्य ग्लानिर्भवति भारत। भारत उन्होंने अर्जुन के लिए कहा, भारत उन्होंने अपने अनुयायियों के लिए प्रयोग किया, भारत उन्होंने पूरे विश्व के लिए प्रयोग किया। हे भारत, हे मित्र, हे सखा, हे अर्जुन, हे जातको, हे जातिकाओ, हे समस्त प्राणियों, प्राणी मात्र सभी, यदा यदा ही धर्मस्य, जब जब इस पृथ्वी लोक पर, इस भूलोक पर, इस मृत्युलोक पर ग्लानिर्भवति भारत, जब जब धर्म की हानि होती है, अधर्म बढ़ता जाता है, उसको रोकने के लिए, उस अधर्म को कंट्रोल करने के लिए, अभ्युत्थानम अधर्मस्य तदात्मानं सृजाम्यहम, उसका संहार करने के लिए, उसको सही रास्ते पर लाने के लिए, उसको फिर से अभ्युदय प्राप्त करने के लिए, सही मार्ग दिखाने के लिए, तब तब मैं इस संसार में जन्म लेता हूं। और वो भगवान श्री कृष्ण, भग-, विष्णु स्वरूप, विष्णु भगवान के स्वरूप भगवान श्री कृष्ण जो हैं, वह अनेकों बार इस भूलोक पर जन्म लिए हैं, अपना कार्य पूरा किया है, निष्पादन किया है, संदेश दिया है, और फिर उन्होंने उसी रास्ते से दुनिया को दिखाकर अपनी मोक्ष की प्राप्ति भी की है। इसलिए हम और आप केवल और केवल निमित्त मात्र हैं। और इस निमित्त मात्र से क्या होगा? इस निमित्त मात्र से कई कार्य हम करते हैं। कई कार्यों को करने से हमको सुख मिलता है, खुशी मिलती है, आनंद मिलता है। और कुछ कार्य ऐसे भी हैं जिनको हम कभी जानबूझकर करते हैं, कभी हम व्यावसायिक रूप से करते हैं, कभी अनजाने में हो जाता है, कभी परिस्थितिवश हो जाता है। ये सारे तथ्य, सारी बात जब हम अपनी बात करते हैं, अपने लिए बात करते हैं, अपने लिए चिंतन मनन करते हैं, तो वही स्थिति, परिस्थिति, बातें दूसरों के साथ भी होती हैं, दूसरों की वजह से भी होती हैं, उनको भी वही कुछ करना पड़ता है। क्योंकि इस दुनिया में हम और आप जितने भी मानव मात्र हैं वह एक निमित्त हैं, जो शुरुआत में हमने बात की थी। इसलिए कुछ कार्य ऐसे हैं वह हमको करने ही होते हैं। कुछ कार्यों का, कुछ व्यवहार का, कुछ विचार का, कुछ वाणी का, मनसा वाचा कर्मणा, किसी भी तरह से वह अपने आप हो जाते हैं, रास्ता वैसे ही बन जाता है। छोटा सा एग्जाम्पल अगर हम दें, कोई नहीं चाहता कि उसको कभी भी कोई तकलीफ हो। सबसे पहले मैं अपने को, फिर उसके अपने को नियरेस्ट जितने हैं, फिर उसके समाज को, देश को, दुनिया को, कोई नहीं चाहता। लेकिन फिर भी कुछ बातें हो जाती हैं, कुछ कार्य हो जाते हैं जो उसके बस में नहीं होता, तब वो क्या करता है? यस, उसमें ग्लानि भी होती है, कभी वो माफ़ी भी मांगता है, कभी उससे कोई विवाद भी हो जाता है। और विवाद हम बात करते हैं तो किस तरह का विवाद होता है? एक बहुत छोटी सी बात से लेकर विवाद शुरू होकर इंटरनेशनल कोर्ट तक भी बातें पहुंच जाती हैं। हमारे देश की बातें करें, लोअर पुलिस के कांस्टेबल से लेके सबसे लोएस्ट ग्रेड का है, रेवेन्यू डिपार्टमेंट के अधिकारी से लेके थाने से लेके कोर्ट कचहरी, lower district court, sub court, high court, supreme court, president of India, Bharat सरकार, और उसके बाद अंतर्राष्ट्रीय कोर्ट भी, इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस भी है, वहाँ तक भी विवाद पहुँच जाते हैं, बातें पहुँच जाती हैं। तो उनका पीछे कुछ न कुछ तो वजह है। यह उसी तरह सत्य है कि एक हाथ से ताली नहीं बजती, चुटकी तो मित्रों बजती है, लेकिन ताली बजाने के लिए दोनों हाथ चाहिए। और यह हमारी, आपकी, सभी की, मानव मात्र की, इंसानों की यह हमारी कमजोरी है। क्या कमजोरी है कि हम अपनी गलती को नहीं मानते, दूसरों पर, दूसरे की गलती को बहुत उछालते हैं, और कभी भी उसकी गलती हो, चाहे हम ही उसकी वजह क्यों ना हो, हम उसको बजाय माफ़ करने के, पार्डन करने के, छोड़ देने के, Forgive forget करने के, हम उस पर और आक्रामकता से व्यवहार करने लग जाते हैं। तो यही सारी बातें अगर हम करें तो फिर हम में और किसी और प्रकृति के प्रदत्त जो भी चीज़ें हैं उसमें क्या फ़र्क रहा। प्रकृति प्रदत्त की बात कर रहा हूँ, कांटे भी बने हैं, प्रकृति ने बनाए, हमको भी बनाए। कांटों में आप हाथ डालोगे तो कांटे चुभेंगे, उसका व्यवहार वैसा ही है। कांटा चाहे गुलाब का हो, चाहे कीकर का हो या और किसी भी तरह का हो। बहुत गर्मी में आप निकलेंगे, कहीं हाथ दे देंगे, शरीर को अंग दे देंगे, जलेगा। बहुत ठंड में होंगे जहां फ्रीजिंग हो रहा तो खून भी जम जाएगा। तो यही बात, यही तथ्य हमको सावधानी बरतनी पड़ती है। और कई बार ऐसा भी होता है कि हम गाहे बगाहे किसी से उलझ पड़ते हैं। कई बार यह बात सही है कि गलती दूसरे की भी होती है, तो फिर क्या हम उससे उलझ ही पड़े, हम क्या मारपीट ही कर लें या कुछ और इस तरह की अभद्र भाषा भी प्रयोग करें? यथासंभव यह सारी बातें छोड़ दें, इसको त्याग दें। और अगर हम उस त्याग को छोड़ के, उस त्याग करके बेकार की बातों को, बेकार की उलझन से दूर रखें, तो हम सबसे पहले क्या करते हैं? उससे हम सबसे पहले अपना भला करते हैं। हमारा मानसिक, हार्दिक, शारीरिक, आर्थिक, हर तरह से हमको शांति मिलती है, बर्बादी नहीं होती। हमने आज किसी से, किसी की भी गलती से कोई हिट हो गई, हॉट आर्गुमेंट हो गया, अच्छी बुरी ऊपर की बातें नीचे की बातें हो गई, चाहे हम क्षणिक मात्र यह मान लें कि हमने उसको let down कर दिया, गिरा दिया, अपनी जीत हासिल कर ली, फिर भी यह मन हमारा कसोटता है हमने हमारे को कि भैया आपने अच्छा काम तो नहीं किया। फिर क्या किया? आत्मग्लानि तो होती है, हम उस बात को चाहे कहें या ना कहें। इसलिए यथासंभव ऐसी सिचुएशन को टाल दें। एक छोटा सा एग्जाम्पल अक्सर होता है और हमारे देश में, भारतवर्ष में तो लगभग सभी जगह होता है। यह ठीक है कि कुछ उसको सहन कर जाते हैं, कुछ उसका अवॉइड कर जाते हैं, कुछ उसमें अच्छा मार्गदर्शन कर जाते हैं और कुछ उसमें आर्गुमेंट से लेके तू तो तू मैं से लेके तू तड़ाक की भाषा यूज करने से लेके मारपीट तक भी पहुंच जाते हैं। बहुत छोटी सी बात देखें, हम किसी भी साधन से यात्रा कर रहे हो, पैदल हो, या रिक्शे से हों, ऑटो से हों, टैक्सी से हों, बस से हों, जहाज़ से हों, रेल से हों, अपनी ही गाड़ी से क्यों ना हो, कभी टच हो जाता है। मैं तो एक बात जानता हूँ कि जानबूझकर कोई किसी को हिट नहीं करता। असावधानी हो सकती है, बिल्कुल केयरलेसनेस हो सकती है। तो क्या हमको कैसे रिएक्ट करना चाहिए? वो केयरलेसनेस हमसे भी हो सकती है, आपसे भी हो सकती है, दूसरे से भी हो सकती है। तो क्या हम उसमें विवाद ही खड़ा कर दें, बात का बतंगड़ ही बना दें, कोर्ट कचहरी मुकदमे की बात कर लें, मारपीट ही कर लें, छोटी सी बात को क्या हम क्रिमिनल केस ही बना दें, कोई सूट ही फाइल कर दें? अच्छी बात तो यही है, यथासंभव हम उसको छोड़ने की, उस सिचुएशन को हटाने की कोशिश तो करें। और कहने का मतलब है, जो क्रिश्चियनिटी का एक सूत्र है वह मेरे मन में, मस्तिष्क में आज प्रातःकाल से गूंज रहा है। वजह तो मैं नहीं जानता, वो बार बार आया, कभी पढ़ता हूँ, कभी सुनता हूँ, कभी बताता हूँ, कभी प्रैक्टिस भी करता हूँ। कभी की जब मैं बात कर रहा हूँ, क्योंकि no one is perfect in this world. हर किसी में कुछ न कुछ गलती है, कमी है, डेफिशिएंसी तो है। वो चाहे किसी भी रूप में हो, किसी भी स्वरूप में हो, किसी भी जाति का हो, धर्म का हो, वर्ण का हो, संप्रदाय का हो, किसी भी देश में रहने वाला हो, किसी भी स्थिति परिस्थिति में हो, कुछ न कुछ कमी तो है। क्योंकि पूर्ण पुरुष तो भगवान ही हैं, वासुदेव ही हैं, श्री कृष्ण ही हैं, भगवान राम ही हैं, या और भी जिस रूप में सतगुरु ही हैं, गुरु नानक देव ही हैं, जिस भी रूप में हम उनको मान रहे हों, वो पूर्णता तो उन्हीं में है। इंसानों में तो कुछ न कुछ कमी है, होगी और आगे भी रहेगी। नहीं तो पूर्णता होने के बाद पूर्ण पुरुष तो फिर भगवान ही हो जाएँगे। तो इसलिए कमी तो होती है। इसलिए क्रिश्चियनिटी का जो कोट था उसको मैं कहूँ Forgive and forget. क्रिश्चियनिटी का बहुत अच्छी बात है, वो कहते हैं भूल जाओ, माफ कर दो। इससे अच्छा संदेश क्या हो सकता है? देखो, Forgive and forget दो ही वर्ड है, Forgive forget. एंड तो बीच में चाहे कोमा से काम चला लें या एंड को यूज ही करें, दो शब्द। फॉरगिव किसको हम भूलना चाहते हैं? कड़वी बातों को, बुरी बातों को, बुरे विचारों को, बुरे कर्मों को, फिल्दी लैंग्वेज को। और फॉरगेट Forgive, भूल जाओ, माफ कर दो। Forgive forget, भूल भी जाओ, माफ भी कर दो। अब हम किसको फॉरगिव करें, किसको फॉरगेट करें, कब करें? यथासंभव यदि हम सभी को कर दें तो कहने में, सुनने में, समझने में तो अच्छा लगता है, लेकिन कभी किसी को लेसन तो टीच करना पड़ता है। फिर भी जैसे ही आप ऐसी स्थिति आ जाए, आप तो उसको करेक्ट करने के लिए लेसन टीच कर रहे हैं और वो तो बहुत ही एग्रेसिवली आपसे मिसबिहेव करने लग गए हैं। कोर्ट कचहरी मुकदमे की भी तैयारी हो गई है और कुछ भी बातें हो गई हैं जिससे उसका भी नुकसान, आपका भी नुकसान हो सकता है, या आपका ही नुकसान हो सकता है, या उसी का भी नुकसान हो सकता है। तब भी उस सिचुएशन को हम देखें, हैंडल कैसे करें। इसके लिए कुछ छोटे-छोटे से टिप्स मेरे दिमाग में हैं, उनको हम कोशिश करें Forgive and forget को कैसे हम करें, माफ़ करने की प्रवृत्ति तो शुरू करें। उसको के लिए हम कुछ बातें करते हैं, कुछ हेडलाइंस टॉपिक्स मेरे दिमाग में आ रही हैं, उनको हम बात करें। वो सिचुएशन अर्थात क्यों आई, वो टाइम ऐसा क्यों आया, वो इवेंट ऐसा क्यों हुआ, उसका बेस तो हम जाने, रूट को तो जाने, समझने की कोशिश तो करें। अर्थात उस किसी भी बात का कारण तो जाने, वो कारण क्या हो सकता है। बेचारा भूखा है बहुत ज्यादा और भूख की हालत है, रोड क्रॉस कर रहा है, कमजोर है, शारीरिक रूप से भी कमजोर है, भूखा भी है, रोड क्रॉस धीरे धीरे कर रहा है, वृद्ध भी है और भूखा भी है, और उसको जाना भी, क्योंकि वो तो अपने उस समय के दो जून की रोटी नहीं, उसको एक जून का कुछ एक निवाले के लिए भी ढूंढ रहा है। और सामने से कोई हाई स्पीड की गाड़ी आई, अचानक उसने इमरजेंसी ब्रेक लगाए, आवाज करते हुए, चिलचिलाते हुए, और उस कमजोर को, वो शारीरिक रूप से भी है, क्षुधा भी है, भूख भी है, उम्र से भी है, तब उसको दो चार बातें कहीं, धक्का दिया, कहीं हिट भी कर दिया कभी, और फिर चला गया। उसका कारण तो जाने, उसकी वास्तव में क्या जानबूझ के किया है? यदि जानबूझ के भी किया हो तो हमारा काम क्या है? हम खुद तो अलर्ट रहें, खुद तो सावधानी बरतें। आप रेड लाइट पे खड़े हैं आसानी से, आप अपनी नियत स्पीड में चल रहे हैं, पीछे से कोई हाई स्पीड आके हिट कर दिया आपको, तब हमको क्या करना है? हो सकता है, मैंने शुरुआत में कही गाड़ी चलाने की एक नियम तो है, या हम नॉर्मली जानते तो हैं कि जानबूझ के एक्सीडेंट कोई नहीं करना चाहता, क्योंकि उसको खुद को भी नुकसान तो हो सकता है। फिर भी किसी भी वजह से, भले असावधानी ही क्यों ना हो, एक्सीडेंट हो गया, इंजरी हो गई, नुकसान हो गया, डैमेज हो गया, तो हमको क्या कि लिमिट तक रिएक्ट करना चाहिए, उसको इतने तक ठीक है। पुलिस को बुला के आपने हैंडओवर कर दिया, उसको लेसन मिल गया, उसका चालान हो गया, आगे के लिए अलर्ट कर दिया, इतनी बात ठीक है। और उसके अलावा आपका जो नुकसान है, ज़्यादा नुकसान है, कम नुकसान है, उसकी भरपाई के लिए भी आपने उससे बात कर लिया, इतना तक तो ठीक है। यदि यही बात और हीटेड आर्गुमेंट से शुरू होके, हाथापाई से शुरू होके और किसी हद तक पहुंच जाए, बहुत ज़्यादा और नुकसान हो जाए, तब क्या करें? वो सिचुएशन वास्तव में छोड़नी चाहिए। और इसलिए हमको क्या करना है, उसका कारण जानना है, वह क्या वस्तु है, क्या पदार्थ है, क्या वजह है, क्या समय है। तो इसलिए हम उसको माफ करने की प्रवृत्ति तो रखें, लेकिन उसको यथासंभव करेक्ट करने के लिए भी, ताकि वो गलती दोबारा ना हो, वो एक्सीडेंट दोबारा ना करे, वो एब्यूजिव लैंग्वेज दूसरे को दोबारा ना करे, ऐसी कोशिश, ऐसे रास्ते पे वो चलने के लिए बाधित तो हो, प्रेरित तो हो, फिर भी नहीं मानता, फिर आप लीगल कोर्स ऑफ एक्शन भी जरूर करें। लेकिन यह बात सही है, मेरी करबद्ध प्रार्थना भी रहती है कि यथासंभव हम उससे फिजिकल असॉल्ट करने की कोशिश ना करें, क्योंकि जैसे ही आपने एक हाथ उठाया दूसरा भी हो सकता है उससे अधिक हो। किस लिए कभी किसी को किसी भी रूप से कमजोर नहीं आंकना चाहिए। और Forgive and forget, माफ करने की इच्छा, माफ करने की प्रवृत्ति यदि है तो उससे अच्छी बात क्या है, कारण हमने जाना। अब इस कारण को जानकर किसी को पता नहीं चलता, यस गुस्सा आता है, ये ह्यूमन नेचर है, कमजोरी है, मुझे भी आता है, आपको भी आता है। तो उससे पहले बजाय रिएक्ट करने, क्या एक छोटी सी एग्जांपल एक दो है, हम क्या कर सकते हैं, स्पॉन्टेनियसली कर सकते हैं उस काम को, उस बात को, उस तथ्य को। एक लंबी श्वास तो ले लें आप बात करने से पहले, ब्रीद इन करके ब्रीद आउट कर दें, धीरे से शांत हो जाए। यदि संभव हो तो एक घूंट पानी पी लें। आप घर ड्राइव भी कर रहे हैं, थोड़ा सा पानी पी लें। नहीं जल है, अपनी लार को तो लार तो आपके पास है, जिह्वा से अंदर कर लें, निगल लें उसको। क्षण भर के लिए, मोमेंट के लिए भगवान को, परमपिता को जिस रूप में, स्वरूप में आप मानते हैं, उसको स्मरण तो कर दें। और कुछ पल के ही लिए भले ही हो, अपने चित्त को अपने आप से लगा लें।
उसकी जगह आप अपने आप से लगा लें। जैसे ही ये आपने छोटा सा काम किया, लंबी सांस ली, लंबी सांस छोड़ दी, धीरे सांस ली, धीरे सांस छोड़ दी, शांत चित्त लगा लिया, अपना मन मस्तिष्क को एकाग्र करके दिमाग को कंसंट्रेट किया, दिल को कंसंट्रेट किया, एक घूंट जल का पी लिया, नहीं जल है जिहुआ से लार को निगल लिया, और एक पॉज तो दे दे, छोटा सा विराम तो दे दें। आपको कारण भी समझ में आया, रीजन भी समझ में आया, और आप तुरंत रिएक्ट नहीं करेंगे। आप प्रैक्टिस तो करें। जैसे आपने कारण जानने की कोशिश की, तुरंत आप रिएक्ट नहीं करेंगे। जैसे बिना कारण सोचे समझे रिएक्ट कर दिया तो क्या होगा? वो बात, उसकी परिणति, उसका ट्रांसफॉर्मेशन नेगेटिव हो। एक छोटी सी बात। दूसरा कारण के अलावा दूसरी बात क्या है, उस परिस्थिति को देखें, उस what is the state of mind, what is the state of affair at that particular point of view of time. जब यह घटना घटी, चाहे वो एक्सीडेंट की हो, क्वारल की हो, लूट की हो, दुर्व्यवहार की हो, क्यों हुआ ये सारी बात? और वही बात है, जो भी हुआ, चलो दूसरे ने किया, हम उसको दुष्ट कह सकते हैं, गलत कह सकते हैं, किसी भी हद तक। हमने रिएक्ट क्यों किया, हम क्यों रिएक्ट कर रहे हैं, दोनों की परिस्थिति को आप समझिए। कई बार होता है कोई नुकसान हो जाता है, आपसे बिना वजह कोई उलझ पड़ता है, लैंग्वेज अब्यूजिव यूज कर रहा है, लांछन आपके पर लगा दे रहा है, गुस्सा तो आता है, पर उसको एक बार यदि हम यही सांस लेना, जल का ग्रहण करना, अपने आप पे खोना, अपने आप से आंसर पूछना, उसकी जगह आपको बात व्यवहार करना, वैसे व्यवहार करना, तो उससे हमको माफ करने की प्रवृत्ति और बढ़ती है। और फिर यदि संभव हो, परिस्थिति की जानने के बाद कारण तो समझ में आएगा उसकी, क्योंकि उसी जगह आप अपने आप को स्थापित करो, वहां अपने आप को फिट करो। तीसरी बात थी कि दूसरों की विचारों को देखें। अब एक करने के बाद कई बार होता है कि बच्चा है, बूढ़ा है, भैया सॉरी माफ करना मेरे से कुछ भी हुआ, अगर साथ भी कह दें मेरा ध्यान नहीं गया, मेरे से ब्रेक नहीं लगी, मेरे मुंह से अनायास ही कोई बात निकल गई, या, या मेरी ड्यूटी थी, रिस्पॉन्सिबिलिटी थी, मैं नहीं कर पाया, मैंने आपको उधार कर्जा देना था, नहीं दे पाया, या भैया आपने देना है, अब मुझे जरूरत है, अब दे दो, मकान खाली ही करना हो, किसी लेन देन ही हो, और कोई भी व्यवहार हो। इस बात की अगर बात करें, जैसे ही हाथ आपने जोड़े, आप किसी भी उम्र के हो, सामने वाले का दिल जरूर पसीज जाएगा, वो पिस्टल लेके भी, बंदूक लेके भी, आपके सिर पे लठ लेके भी खड़ा होगा, एक बार तो सोचने के लिए वो मजबूर हो ही जाएगा। लेकिन गलती चाहे किसी की भी हो, एक तरफ से भी हाथ उठ गया, एब्यूजिव बातें शुरू कर दी, लैंग्वेज शुरू कर दी, अकड़ के, धौंस दिखा के घूरने की कोशिश कर दी, अपना बल दिखाने की कोशिश कर दी, या दूसरे को मिला ये तो बहुत ही कमजोर है, उसकी हैबिट तो ऐसी ही अक्सर करने वाला है, तब क्या होगा? तब उस समय उसके विचार आपने, उसका व्यवहार, उसकी आपकी आदतें, उसका नजरिया कैसा है, ये आपने देखने की कोशिश की, तब आप उसको माफ़ करने में और अधिक सक्षम होंगे। तीन बातें हमने इस माफ़ करने की प्रवृत्ति के लिए देखी। और जो अगली बात थी, अब यदि माफ़ आप करते हैं या आपको कोई माफ़ करता है, उसकी वजह तो आपने देखी, वजह को देखो भी, सोचो भी और समझो भी। देखने से क्या मतलब है? आपने स्थिति परिस्थिति देख ली, विचार देख लिया, कारण जान लिए, और उसको यदि आप माफ़ करते हैं तो उसका क्या होगा? क्वारल नहीं होगा, झगड़ा नहीं होगा, डिस्प्यूट नहीं होगा, कोर्ट कचहरी मुकदमा नहीं होगा, शारीरिक, आर्थिक, मानसिक, व्यवहारिक नुकसान नहीं होगा। और ये सबसे क्या होगा? आप स्वयं भी, वह दूसरा भी, समाज भी, देश भी, दुनिया भी किसी और पॉजिटिव कार्यों में जाएगी। पाकिस्तान का काम ही रोज क्या है? पाकिस्तान का काम सिर्फ और सिर्फ अपने लिए तो कुछ कर नहीं पाते, भारत विरोधी कार्य करते रहना, कभी गोला बना देना, कभी उग्रवादी डाल देना, कभी कुछ कर देना। तो भैया पाकिस्तान बनने को छोड़ो, तालिबानी जो सोच है उसको हटाइए, भगवान राम से प्रेरणा लें। भगवान राम को क्या किया? जब चौदह वर्ष के वनवास के बाद भी वो सब काटने के बाद जब वापस आए, फिर एक प्रजा में से किसी ने कह दिया कि मैं वो राम नहीं हूं जो इतने समय रावण जिसकी पत्नी को ले गया था, मैं उसको फिर से रख दूं। उसी से आहत होकर भगवान राम ने माता सीता का फिर से अग्नि परीक्षण करवाया, है ना। तो उसका हम कोशिश तो करें, इसलिए बहुत ज़्यादा विचलित ना हो, बहुत ज़्यादा उसके में हम समूल में ना जाएं, जहाँ जितना संभव हो उतना कोशिश तो करते हैं। ठीक। और कई बार ऐसी बातें होती हैं, कोई बातें कह दी जाती हैं, आपको बुरी लगती है, ऐसा कम्युनिकेशन ऐसा ट्विस्ट होके मिल जाता है, चाहे आपका अपना मित्र को न हो, आपके विचार ही क्यों ना हो, कोई आपने न्यूज ही क्यों ना सुन ली हो, कोई और कम्युनिकेशन ही क्यों नहीं हो, अच्छी और बुरी बातें, अच्छी लगने वाली, बुरी लगने वाली, झूठी बातें भी होती हैं, सच बातें भी होती हैं, तो उनका बराबर से आकलन करते हैं।
सुख दुखे समे कृत्वा लाभा लाभौ जया जयो। शुरुआत हमने गीता के श्लोक से, वासुदेव के मुखार बिंद से जो बात निकली थी वहां शुरू की थी। फिर हम एक और बात करें, भगवान श्री कृष्ण कहते हैं सुख दुखे समय कृत्वा लाभा लाभौ जया जयो। सुख और दुख को आप बराबर माने, एक समान है, लाभ हो या हानि हो, विजय हो या उसका हार हो, इन सबको आप बराबर माने, क्योंकि वह तो नियति ने फिक्स कर दिया है। फिर भी नियति के फिक्स करने के बाद भी हम अपना विचार, वाणी, मनसा वाचा कर्मणा सुधार तो कर सकते हैं, because there is always scope for improvement. सुधार की हर समय गुंजाइश है। इसी गुंजाइश को ध्यान में रखते हुए दूसरों को माफ करने की प्रवृत्ति को हम बनाएं। ठीक है, आप फिर कुछ भी बात करने से पहले, इतनी बातें हमने चार पांच बातें कर ली, फिर एक बार रिथिंकिंग तो करें, पुनः सोच विचार तो करें। यह सोच विचार जरूर करें, यह माफ करने से सबसे पहले आपका क्या नुकसान है, क्या फायदा है। अभी मैं कहता ही नहीं कहता आपकी किसी ने प्रॉपर्टी दबा दी है, आप उसको माफ कर दो, जितनी ज़्यादा जरूरत है, यस फर्स्ट स्टांस में उतना ही रिएक्ट करें जितना बहुत ज़रूरी हो, जिसके बिना काम ना चलता। और फिर ज़रूरत हो तो उसके लिए फिर आप कोर्ट कचहरी भी करें, इसलिए तो चीज़ें बनी हैं। और या माफ़ कर देने से या भूल जाने से या छोड़ देने से आपका सबसे पहले क्या नुकसान हो सकता है, कितना हो सकता है, क्या वो बियरेबल है या दूसरे को उससे क्या फ़ायदा हो सकता है। क्योंकि आप कंपेयर तभी कर सकते हैं जब आपका नुकसान और आप दूसरे का फ़ायदा, आपका नुकसान क्या, दूसरे का क्या फ़ायदा, इस एंगल से अगर आप विचार करेंगे तो आपकी बात और आसानी आती है। यदि इसका रिवर्स कर दें, आपका क्या फ़ायदा है दूसरे को भूलने से और दूसरे का क्या नुकसान हो सकता है, वो फिर कनिंगनेस हो जाएगी, वो रिवर्स बात हो जाएगी, फिर आप माफ़ नहीं करेंगे, है ना। तो इसको दोनों तरह से हमको देखना है। और इसके बाद हम एक अपने कार्य में, दैनिक कार्य, नैमित्तिक कार्य, आवश्यकीय कार्य, जो भी काम है, जो भी परफॉर्मेंस है, उसमें हम माफ़ करने की, Forgive and forget करने की जो प्रवृत्ति रखते हैं, बनाते हैं, आगे बढ़ते हैं, तो क्या होगा, आपका जो शारीरिक व्यक्तित्व है, फेस से ही लोग कहेंगे अरे भैया तो बहुत सज्जन आदमी है, साधु आदमी। आपका जय जयकार गुणगान दस जगह होगा। जैसे खुशबू चमेली की बहुत दूर तक फैलती है और उसको हर कोई पसंद करता है खुशबू को, और वही एक कोई गंदी सी नाले की बदबू आ रही है, फैलती वह भी है, उसको पसंद नहीं करता, उससे बचने की कोशिश हर कोई करता है। और क्यों ना हम चमेली के फूल की खुशबू की तरह बनने की कोशिश करें। माफ़ करने से, थोड़ी सी बात, छोटी सी बात से, माफ़ करने की प्रवृत्ति से, माफ़ करने की आदत से, माफ़ी मांग लेने से, और क्यों हम उस गंदे नाले की बदबू की तरह अपने आप को बनाएं, तो फर्क हमको दिखता है। इस तरह से बात करते हुए माफ़ी और माफ़ी नामा, माफ़ करना, इसको हम शुरुआत करें तो इससे आपको तो फ़ायदा है, आपका तो उत्थान है, आपको तो शांति मिलती है, आपको तो खुशी मिलती है, आपके अपनों को भी मिलती है, और जिसको लिए आपने छोड़ दिया, माफ़ कर दिया, उसको भी गले लगा लिया आपने, उसके मन मस्तिष्क में भी, व्यवहार में भी, विचारों में भी आपका सम्मान और अधिक बढ़ जाता है, आपकी पदवी स्वतः ही ऊंची हो जाती है। आपने किया तो माफ दूसरे को, लेकिन अपना फायदा क्या किया, आपका मान सम्मान उसके मन मस्तिष्क में और बढ़ गया, आशीर्वाद आपको मिला। इसलिए कहा है, जहां चाह है वहां राह है, जैसे कर्म करेगा वैसे फल देगा भगवान। यह है गीता का ज्ञान। इसलिए इस चाह को, इस राह को हम अपनाएं, आगे बढ़ाएं, और इसी में आपका तो कल्याण है, दूसरे का भी कल्याण होगा। क्योंकि आप और अपनी जो मैं बात बा-, बार बार कर रहा हूं, यह इंसान की इंसानियत की कमजोरी है। हम तो पहले देखते हैं, अरे इससे मुझे किसी का नुकसान हुआ है, कोई कहीं बाढ़ आ गई है, कहीं एक्सीडेंट हो गया है, कहीं कुछ और बात होगी, भाई मेरे को क्या मतलब, इससे मेरे को क्या हो रहा नहीं। हाँ, ये जो कोरोना जो था, कोविड नाइन्टीन ने सबको ला दिया, भैया इससे तो सभी का नुकसान हो रहा है, सभी को एक प्लेटफॉर्म पर ला दिया। भगवान ना करे ऐसी स्थिति परिस्थिति दोबारा इस मृत्युलोक पर आए, यह कामना मैं भी करता हूँ, आप भी करें, आपका भी भला, दूसरे का भी भला, आप भला तो जग भला। इन्हीं शब्दों के साथ आज अब मुझे लगता है काफ़ी देर हो गई, आधे घंटे से ज़्यादा का समय हो गया। आने वाले रविवार को फिर हम प्रातः नौ बजे आपसे मिलेंगे। तब तक के लिए जय श्री राम, जय श्री राम, जय श्री राम। जो मित्र देर से जुड़े हैं उनसे अनुरोध है कि फेसबुक पर यह वीडियो उपलब्ध रहेगा और आपसे थोड़ी दस पंद्रह मिनट के बाद यह वीडियो यूट्यूब चैनल पर भी रहेगा। यूट्यूब चैनल DrLalitPant आप सर्च करेंगे, उसमें आपको मिलेंगे। और आप मेरा उत्साहवर्धन करते हैं, आप सभी का धन्यवाद, साधुवाद। बहुत से मित्र, बहुत सीनियर से लोग इसमें जुड़े हुए हैं, मेरे अपने भी हैं, मेरे कुछ को क्या आज तो जितने मैं लगभग देख पाया हूँ, लगभग सारे मित्र मैं मेरे घनिष्ठ मित्र हैं। सभी का धन्यवाद, साधुवाद। जय श्री राम, जय जय श्री राम।